मुख्धमंत्री मोहन यादव ने कहा कि रस्सी जल गई पर बल नहीं गया कॉंग्रेस लगभग 20 साल से ज्यादा समय से राज्ज्य में सरकार से बहार है बीच में कुछ समय मिला तब भी सरकार चला नहीं पाए कॉंग्रेस के नेताओं ने अधिकारियों कर्मचारियों के लिए जो भाषा नर्मदापुरम में बोली है वो अधिकारियों का अपमान है उन्हें माफी माँदी चाहिए नेता प्रतिपाक्ष जिस धंग से बात रखते हैं उन्हें विचार करना चाहिए कांगरेस लगवग 20 साल से ज़्यादा समय से स्टेट से सरकार से बाहर है बीच में कुछ समय मिला तब भी सरकार चलानी पाए और अभी भी कांगरेस की नेताओं न जिस जंग से अधिकारी करमचारियों के लिए जो भासा नर्बदापुरम में बोली है मैं मान के चलता हूँ कि ये समय अधिकारी करमचारियों का आप माने इस से उनको माफी माँगना चाहिए हमारा अंदोलन करना नेता प्रतिप्रक्षई जिस जंग से बात थोड़ी रखते हैं मैं लगता कि उनको विचार करना चाहिए अधिकारी करमचारी मद्वडेश के उनकी एक अलग साख है वो अलग दन से काम करते हैं इसे में राजनेती करने के लिए बहुत सारी जगह बहुत सारी तरह से बात कर सकते हैं मैं उम्मित करता हूँ कि आगे इन सारी बातों के लिए वो छमा भी मांगेंगे और अधिकारी करमचारी हमारी सरकार में बहुत इज़त से काम करते हैं निष्ठा से काम करते हैं सिद्दत से काम करते हैं और सरकार सभी वर्गों की भैतरी के लिए सभी लोगों को साथ लेके चलना चाहती है मेरी अपनी ओर से पुन्हा अपने सारे अधिकारी कर्मिचारियों के साथ सरकार खड़ी है उनकी निस्टा उनकी वेवस्ता पे कोई प्रस्न नी उठा सकता है वो बेखोफ होके काम करें जनता की बहतरी के लिए काम करें सरकार ये शश्री प्रदान मंत्री की नहितरत में इस इसी प्रकार से ठोस काम करती रहेगी धन्याप